Hello guys, Stock Market News for Earn में आप सभी का स्वागत है। आज है थर्टीन ऑफ जून। दोस्तों बात करेंगे आज जिन स्टॉक्स के बारे में, दोस्तों क्या उनके पाप का घड़ा भर चुका है, क्योंकि दोस्तों मार्केट में काफ़ी बड़ी खबर आ चुकी होगी। डेफिनेटली आप में से बहुत सारे लोगों को इसके बारे में पता होगा कि सुचिता दलाल ने दोस्तों इस चीज़ को बोल दिया है अब कि जो एक पुराना ऑपरेटर था दोस्तों वो मार्केट में वापस आ चुका है। तो दोस्तों यहाँ पर आप समझ चुके होंगे कि जिस ऑपरेटर के बारे में बात चल रही है। और दोस्तों यहाँ पर अब आपको सतर्क हो जाना चाहिए, क्योंकि कुछ एक दिनों में दोस्तों यहाँ पर कुछ एक ग्रुप्स में जिस तरीके की तेजी देखने के लिए मिली है दोस्तों वो डेफिनेटली यहाँ पर एक ऑपरेटर के द्वारा ही किया जा सकता है। तो दोस्तों अब आप समझ गए होंगे कि मैं किन चीज़ों के बारे में बात कर रहा हूँ। तो दोस्तों आज जिन भी स्टॉक्स के बारे में बात करेंगे उनको दोस्तों आपको बहुत सही तरीके से समझना होगा, वरना आपके हाथ जलने तय हैं। दोस्तों दोस्तों Adani Port, अगर दोस्तों आप इनको देखेंगे इन स्टॉक्स में कितना ज़्यादा पैसे का फ्लो हुआ है और डेफिनेटली दोस्तों इनका जो कंट्रोल है वो किसके हाथ में है, तो दोस्तों डेफिनेटली यहाँ पर प्रमोटर्स के हाथ में पूरी तरीके से इनका कंट्रोल है। अब यहाँ पर आपको समझना होगा कि दोस्तों अगर आप अब इनमें फंसते हैं तो डेफिनेटली यहाँ पर आप तकरीबन चार पाँच छः साल के लिए फंस सकते हैं। मार्केट ऑल टाइम हाई पर है। तो दोस्तों आपको इन सब चीज़ों को समझ लेना चाहिए। यहाँ पर मैं आपको फैक्ट के साथ बात करता हूँ और दोस्तों चलते हैं Adani Port के टेक्निकल चार्ट पर। तो दोस्तों यहाँ पर सिचुएशन ये है कि अगर वीकली चार्ट को आप देखेंगे तो दोस्तों यहाँ पर एक बन चुका है शूटिंग स्टार। दोस्तों आपके सामने ये एक बेरिश सिग्नल है। दोस्तों यहाँ पर गिरावट जो है दोस्तों तकरीबन 800 के लगभग जा सकती है। दोस्तों यहाँ पर ये ट्रेंड लाइन टूटेगी तो दोस्तों सीधे आप काफ़ी नीचे जाते हुए देखेंगे इस stock को। तो दोस्तों आपको समझ जाना चाहिए कि यहाँ पर क्या होने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पे 800 का लेवल अपने आप में काफ़ी ज़्यादा क्रूशियल है। अगर ये टूटा तो डेफिनेटली दोस्तों एक बहुत बड़ी तेजी, एक बहुत बड़ी गिरावट के लिए आप तैयार रहिएगा दोस्तों। या तेजी के बारे में बिल्कुल भी मत सोचिए। इसके वनडे के चार्ट को देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दोस्तों यहाँ पर फर्दर अगर कल की तारीख में गिरावट आती है और 800 का लेवल डैमेज होता है तो दोस्तों नीचे जो सपोर्ट ट्रेंड लाइन है दोस्तों अगर ये टूटती है तो दोस्तों फिर आप समझ लीजिए कि यहाँ पर काफ़ी बड़ी गिरावट हमको देखने के लिए मिलेगी। तो दोस्तों यहाँ पर क्या रेंज है जिसके अंदर stock काम कर रहा है दोस्तों, तकरीबन 80 से लेके यहाँ पर ये 45 के लगभग काम कर रहा है। तो दोस्तों आप नीचे जाते हुए इसको देख सकते हैं। तो दोस्तों हो सकता है सपोर्ट ट्रेंड लाइन से इसको सपोर्ट मिले, अदरवाइज दोस्तों इसके अंदर एक गिरावट आ जाए। तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर एक रिवर्सल हमको देखने के लिए मिल चुका है जो कि आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है। तो दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि क्यों यहाँ पर गिरावट चल रही है और ये गिरावट दोस्तों आगे भी एक्सटेंड हो सकती है। तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप ऑप्शन चैन को देखेंगे तो ऑप्शन चैन में दोस्तों 800 के लेवल पर अच्छी खासी पुट राइटिंग है दोस्तों। तो डेफिनेटली मुझे लगता है कि थोड़ा सा ये यहाँ पर संभलेगा, बट दोस्तों यहाँ पर ये ऊपर दोबारा जाए ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। डेफिनेटली दोस्तों यहाँ पर ऑपरेटर्स कोई ना कोई अपना जादू कर रहे हैं जिसके कारण ये ऊपर जाता हुआ आपको दिखाई पड़ रहा है। तो दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा सचेत हो जाना चाहिए, अब आपके हाथ जरूर जल सकते हैं। दोस्तों यहाँ मीडिया में जिस तरीके की न्यूज़ आ रही है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें आ रही हैं जिनमें रिटेलर्स को फंसाने की कोशिश की जा रही है। तो दोस्तों अब आपको यहाँ पर अपनी आंखें खोल लेनी चाहिए। वहीं दोस्तों बात करेंगे थोड़ा सा रिलायंस के बारे में। दोस्तों रिलायंस में जिस तरीके का पैटर्न है, डेफिनेटली दोस्तों यहाँ पर ये सपोर्ट जो कि एक रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन थी दोस्तों, उसके ऊपर सपोर्ट लेके बैठा हुआ है। और दोस्तों मुझे लगता है कि ये ऊपर जा सकता है, चूंकि यहाँ पर 65 का आरएसआई के लगभग इसने सपोर्ट ले लिया है। तो दोस्तों लेकिन एक नैरो रेंज है दोस्तों, तो यहाँ पर इसके रेजिस्टेंस को अगर ये तोड़ता है तो डेफिनेटली फिर ये आपको ऊपर जाता हुआ दिखाई पड़ेगा। कितना जाएगा दोस्तों हम बिल्कुल भी नहीं बता सकते, क्योंकि यहाँ पर टेक्निकली इस चीज़ को बता पाना नामुमकिन जैसा है। तो दोस्तों यहाँ पे आपके सामने मैंने सिचुएशन रख दी है। अगर इसकी भी ऑप्शन चैन को दोस्तों अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सपोर्ट आपको तकरीबन तकरीबन जो देखने के लिए मिलता है, यानी कि एक मजबूत सपोर्ट की भी अगर हम बात करते हैं तो दोस्तों हालांकि पुट राइटिंग यहाँ पर हो रही है, जिसकी वजह से मुझे डेफिनेटली लगता है कि इसको ऊपर ही जाना चाहिए, यानी कि रिलायंस में दोस्तों आपको तेजी ही देखने के लिए मिलेगी। वहीं दोस्तों बात करते हैं थोड़ी सी ashok leyland के बारे में। तो दोस्तों ashok leyland में मे पॉसिबली आपको एक ब्रेकआउट देखने के लिए मिल रहा चाहिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो इसकी रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन है दोस्तों वहां पर इसके अंदर एक ब्रेकआउट आ सकता है। लेकिन दोस्तों क्या ये एकदम आएगा, ये वीकली चार्ट की बात कर रहा हूं, तो दोस्तों ऐसा मुझे थोड़ा सा कम लगता है। मुझे लगता है ये 125 के लगभग नीचे आएगा और दोस्तों उसके बाद फिर इसके अंदर एक तेजी आएगी। तो दोस्तों यहाँ अपने आपको थोड़ा सा सतर्क हो जाना चाहिए, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि अभी इसके अंदर एक ब्रेकआउट आने की संभावना है। डेफिनेटली यहाँ पर ये जो जिस रेंज के अंदर काम कर रहा है दोस्तों, ये ऊपर उस रेंज तक जाएगा और नीचे दोबारा से अपनी 60 के लगभग जब सपोर्ट लेगा तब इसमें ब्रेकआउट देखने के लिए मिलेगा। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर अगर आप सिचुएशन को देखेंगे तो आप देख सकते हैं कि दोस्तों इसकी जो ऑप्शन चैन है दोस्तों, ऑप्शन चैन में दोस्तों यहाँ पर सीधे तौर पर 135 पर जिस तरीके का रेजिस्टेंस लगा हुआ है दोस्तों वो इतना मजबूत है कि मुझे नहीं लगता यहाँ पर इसको सपोर्ट मिलने वाला है। लेकिन एक सौ, 125 पे आप देखेंगे तो दोस्तों यहाँ पर एक सपोर्ट है, यानी कि 125 के लगभग जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर इसको पकड़ा जा सकता है 125 पे, तब इसमें ब्रेकआउट आपको देखने के लिए मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर सारी चीज़ों को समझ लीजिए। डेफिनेटली बहुत सारे stock जिनको ऑपरेट किया जा रहा था, जिनमें एक बहुत ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड तेजी बनी है कुछ एक समय में, समझ लीजिए उनके पापों का घड़ा भर चुका है दोस्तों। वहां पर अगर आपके पास स्टॉक्स है तो निकल जाइए, अदरवाइज आप यहां ट्रैप हो जाएंगे अगले 4-5 साल के लिए। तो चलिए दोस्तों इसी के साथ अपनी वीडियो को मैं यहीं पे खत्म करता हूं। आपसे मिलूंगा मैं अपनी अगली वीडियो में। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, उसके आगे जो बेल आइकन है दोस्तों उसे प्रेस कर दीजिए, आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो में कुछ भी इन्फॉर्मेटिव अच्छा लाइक कर दीजिए और फ्रेंड के साथ ग्रुप में जाना मत भूलिएगा। चलिए थैंक यू.